तो भाई साहब ये है मेरे पास एक केबल, और भाई ये जो केबल आप लोग देख रहे हैं ये एक नॉर्मल केबल से स्पेशल केबल है, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं इसकी बनावट। तो मैं बता देता हूँ गाइस, ये जो केबल है वो जियो फाइबर का जो तार है, optical fibre जो हमारे गली मोहल्ले में आपने देखा होगा बिछ रहे हैं, जिससे नेट चलता है, वो वाला ही केबल है। तो गाइस आज की इस वीडियो के अंदर मैं इस तार का Postmortem करने वाला हूँ। जी हाँ, मतलब जो नॉर्मल wire होता है ना, उसका जो अंदर आप देखेंगे तो एक मेटल का wire होता है नॉर्मली, लेकिन ये जो तार है इसके अंदर, तार के अंदर भी तार होते हैं, बहुत सारे wire होते हैं इसके अंदर, छोटे छोटे बारीक बारीक, जिससे हमारा जो डेटा है वो ट्रांसफ़र होता है, नेट हमें मिलता है। तो गाइस इस video में मैं इसका Postmortem करने वाला हूँ और आपको दिखाने वाला हूँ कि ये जो इसके अंदर wire होता है, बाल के जितना बारीक होता है wire, जिससे हमारा डेटा ट्रांसफ़र होता है। तो चलिए फिर इसको खोलते हैं और आपको दिखाते हैं वो वाला wire. आप नीचे जो लाइक का बटन है इसको दबा दीजिए। तो भाई जो हमारे पास ये optical fibre है, ये थोड़ा बड़ा तार है, तो हम क्या करेंगे, इसको थोड़ा छोटा साइज़ में काट लेते हैं, एक छोटा सा टुकड़ा इसका पीस काट लेते हैं, जब आसानी होगी फिर मैं आपको दिखाऊंगा आसानी तरीके से। तो यहाँ से मैं इसको काट देता हूँ। तो भाई ये लो, ये हमारा आ गया है छोटा सा पीस optical fibre का कट कर। अब करते हैं इसका Postmortem. तो गाइस आप लोग इधर देखिए, इसकी जो इधर का एरिया है वो किस तरह से दिख रहा है, ये देखिए दोनों तरफ से। आप लोग देख पा रहे हैं कि इसके अंदर बहुत सारे छोटे-छोटे तार हैं। अभी शायद आप लोग सही से नहीं देख पाएंगे, लेकिन इसको पहले काटते हैं और फिर मैं आपको दिखाता हूँ आगे का सिस्टम। तो ये जो बाहर की लेयर है ब्लैक कलर की, इसको मैं हटा देता हूँ साइड से थोड़ी सी। ये रहा मेरा औजार और इसकी मदद से काटते हैं इस बाहर वाली layer.
One eternity later.
और भाई आप लोग देखिए, काफ़ी मशक्क़त के बाद ये जो बाहर का खोल है इसका ब्लैक कलर का, वो निकल गया है। और अब आपका इसका स्ट्रक्चर देखिए, इसमें कितने सारे आपको तार दिख रहे होंगे, अलग-अलग तार हैं। और ये जो आप लोग इसमें स्काई ब्लू कलर की चीज़ देख रहे हो, ये सिर्फ इसकी मजबूती के लिए, मतलब जो तार टूटे ना खिंचाव में, ये जो तार हैं उस पर इफेक्ट ना डाले। ये चीज़ काम की नहीं है ये वाली, ये सिर्फ वैसी रस्सी टाइप है इसमें। और तार, मेन जो तार है वो है इसके बीच में, मैं आपको दिखाता हूँ। तो गाइस इसमें जो मेन तार है वो है ये, ये अलग-अलग कलर के आप लोग wire देख सकते हैं। इसमें तार, पूरे तार मैं गिन के दिखाता हूँ आपको।
एक दो तीन चार, चार और चार आठ। गाइस इसके अंदर पूरे आठ wire हैं और इन wire के अंदर भी और wire है अभी। अभी मैं आपको आगे दिखाता हूँ फर्दर। और आप लोग इसमें देखिए बीच में एक पाइप जैसा और है, तो ये भी गाइस इसकी सेफ्टी के लिए है, मतलब सपोर्ट के लिए, जो तार ये टूटे ना, इनके मिडल में तार है, ये सिर्फ इसके सपोर्ट के लिए, ये भी किसी काम का नहीं है। जो काम है करते हैं वो सिर्फ इन तारों से ही काम होता है। ये जो कलरफुल आप लोग wire देख रहे हैं। तो चलिए इसको भी अब खोलते हैं आगे, लेकिन पहले मैं इन्हें काट देता हूँ अलग। तो भाई इसमें से मैं ये जो आप लोग देख रहे हैं ब्लू कलर का wire को काटता हूँ और इसके अंदर जो और wire होते हैं उसको मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। तो इसको ध्यान से काटना पड़ेगा क्योंकि गाइस ये भी तार बारीक है और इसके अंदर जो तार निकलेंगे वो भी बहुत बारीक होंगे, तो इसको बिल्कुल प्यार से काटना पड़ेगा क्योंकि अंदर के wire कट सकते हैं। और गाइस देखो मैंने इसको काट दिया है, अब इसको निकालता हूँ मैं बाहर। इसके अंदर भी कितने बारीक बारीक wire हैं और मैं आपको गिन के बताता हूँ। और भाई देखिए यहाँ पर इसमें कुछ चिपचिपा मतलब ऑयल सा निकल रहा है इसके बीच में से। देखिए मेरी उंगली पे भी लग गया है, ऑयल सा आया इसमें बीच में, इस wire के अंदर। मुझे लग रहा है सभी wire के अंदर ऐसी ऑयल होगा इसके अंदर। और ये जो बारीक तार हैं, एक वाइट कलर है, एक ऑरेंज है, ब्राउन है, एक ब्लू, एक ग्रीन और एक ब्लैक, तीन और तीन छः wire है टोटल गाइस इसके अंदर। ये देखिए आप लोग, मैं आपको बता दूं कि इस wire के अंदर भी और wire अभी हैं। मतलब एक जो wire है इसको अगर मैं लूँ, जैसे एक ग्रीन wire है ये वाला, इसके अंदर भी एक wire और निकलेगा, जो वो जो निकलेगा वही गाइस main optical fibre है जिसके थ्रू डेटा है वो ट्रांसफ़र होता है। तो चलिए मैं इसको और भी खोल के आपको दिखाता हूँ कि अंदर से कैसा दिखता है। तो गाइस आप लोग देखिए जूम करके ये जो wire है वो किस तरह से दिख रहे हैं। और जो मैं आपको बता रहा हूँ ये जो ग्रीन wire है, मतलब ये सारे wire के अंदर एक और wire है। इसमें से गाइस मैं ना ये जो ग्रीन wire है इसको ले लेता हूँ और इसके अंदर एक जो wire है उसको आपको दिखाता हूँ निकाल के। ये रहा ग्रीन wire और ये है ना गाइस ऐसे ही टूट जाता है। ये देखिए टूट गया है ये ऐसे ही आराम से। तो देखिए मैं इसको आराम से निकाल के आपको दिखाने की कोशिश करूँगा।
तो गाइस आप लोग देख पा रहे होंगे कि ये देखिए ग्रीन कलर के आगे देखिए एक wire और दिख रहा होगा आपको, ट्रांसपेरेंट कलर का दिख रहा है ना। तो गाइस ये जो ट्रांसपेरेंट कलर का wire दिख रहा है आपको, यही main optical fibre है जिसके अंदर से हमारा डेटा ट्रांसफ़र होता है। ये देखिए मेरी जो उंगली की फिंगरप्रिंट्स हैं वो भी दिख रही हैं, और फिंगरप्रिंट से भी देखिए बारीक ही दिख रहा है। तो भाई आप लोगों ने देखा कि ये जो wire है कितना बारीक था, ये इसका पूरा खेल था इस wire का। मतलब ये जो ब्लैक कलर का wire है उसके अंदर भी ये आठ wire, और उसके अंदर भी फिर ये छः wire, और फिर उसके अंदर भी एक optical fibre. तो आप लोग देखिए गाइस कितनी बारीकी से इस तार में काम हो रहा है, और आशा है आपको मज़ा आया होगा देखकर कि किस तरह से wire इसके अंदर दिखते हैं, कैसा optical fibre होता है। गाइस बिल्कुल ट्रांसपेरेंट कलर का होता है, जैसे कि आप लोगों ने video में देखा। तो भाई अगर आपको video पसंद आई गाइस तो प्लीज़ video को लाइक ज़रूर से कर देना। मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट video में कुछ नया करते हुए, तब तक के लिए बाय बाय।